हाय स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल ABPN EDUCATION पर। हम लोग पिछले अध्याय में पृथ्वी की आकृति एवं उत्पत्ति के बारे में हम लोग अध्ययन किए कि पृथ्वी की उत्पत्ति किस प्रकार हुई, है ना, और फिर पृथ्वी की आकृति जो है वह किस प्रकार की है, इसके बारे में हम लोग बहुत अच्छी तरह से अध्ययन किए। आज हम लोग उसी का एक छोटा सा रूप, उसका एक छोटा सा प्रतिरूप, है ना, ग्लोब के बारे में हम लोग अध्ययन करने वाले हैं और काल्पनिक रेखा के बारे में अध्ययन करने वाले हैं। तो आज का हमारा अध्याय है दूसरा अध्याय और ये हमारा अध्याय है ग्लोब और काल्पनिक रेखा, ठीक है। तो आइए सबसे पहले हम लोग ग्लोब के बारे में देखते हैं। तो देखिए ग्लोब, जैसा कि अभी आप लोग स्क्रीन पर ग्लोब को देख रहे हैं, है ना। तो ग्लोब पृथ्वी का एक छोटा सा प्रतिरूप होता है, एक उसका छोटा सा कह सकते हैं उसका प्रतिरूप, है ना, उसका छोटा सा मॉडल होता है। और इसकी सहायता से पृथ्वी की सतह तथा उसकी स्थिति का अध्ययन जो है सरलता से, आसानी से किया जा सकता है। हम लोग कहीं पर भी समझने के लिए, पढ़ने के लिए या पढ़ाने के लिए हम लोग पूरे पृथ्वी को तो क्लासरूम में नहीं ला सकते हैं, है ना। या फिर मान लीजिए हमें पृथ्वी के बारे में समझना है कि कहाँ पर कौन सा महाद्वीप है, कौन सा देश कहाँ है, है ना, कर्क रेखा कैसे गुजर रही है, किस किस राज्य से, मकर रेखा किस किस राज्य से गुजर रही है, किस देश से गुजर रही है, इन सभी चीज़ों के बारे में हम लोग को यदि अध्ययन करना हो तो हम लोग पृथ्वी को तो उठा करके क्लासरूम में नहीं ला सकते हैं, समझ नहीं सकते हैं उससे। इसलिए उसका एक छोटा सा प्रतिरूप बनाया गया, उसी को बोला जाता है ग्लोब। और ग्लोब जो है इस पर हम लोग महासागरों, महाद्वीपों, इन सभी चीज़ों का आकृति हम लोग अच्छी तरह से जान सकते हैं, उसके बारे में हम लोग अध्ययन कर सकते हैं। तो यही था ग्लोब, एक पृथ्वी का एक छोटा सा प्रतिरूप, उसका एक छोटा सा मॉडल। तो आप लोग समझ चुके कि ग्लोब क्या है, है ना। आइए आगे चलते हैं और आगे हम लोग देखते हैं। तो देखिए ग्लोब का ऊपरी सिरा उत्तरी ध्रुव तथा निचले सिरा, है ना, दक्षिणी ध्रुव कहलाता है। यहाँ पर आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं, देखिए आपको हम दिखाते हैं, देखिए यहाँ पर जो है सबसे ऊपर इस ग्लोब में यहाँ पर आप लोग सबसे ऊपर में यहाँ पर उत्तरी ध्रुव देख रहे हैं, है ना, यहाँ पर उत्तरी ध्रुव, और इसके दक्षिणी बिंदु पर यानी कि सबसे नीचे यहाँ पर आप लोग दक्षिणी ध्रुव को देख रहे हैं, है ना। तो इसके ऊपरी जो ऊपर वाला जो बिंदु होता है, ऊपर वाला जो ध्रुव होता है, उस ध्रुव को हम लोग उत्तरी ध्रुव बोलते हैं, और इसके सबसे नीचे वाला जो ध्रुव होता है इस ध्रुव को हम लोग बोलते हैं दक्षिणी ध्रुव, ठीक है। इंग्लिश में बोले तो साउथ पोल और उत्तरी ध्रुव को नॉर्थ पोल बोलते हैं। कहीं कहीं पर आप लोग देखे होंगे एन डॉट पी करके ऐसे इंडिकेट किया हुआ होता है, तो वो नॉर्थ पोल होता है, जिसको हम लोग हिंदी में उत्तरी ध्रुव कहते हैं।
और दोनों ध्रुवों को मिलाने वाली रेखा जो है उस रेखा को हम लोग कहते हैं अक्ष। क्या कहते हैं? अक्ष कहते हैं। याद रखिएगा कि अक्ष क्या है, तो दोनों ध्रुवों को मिलाने वाली रेखा, ठीक है, उसी को हम लोग कहते हैं अक्ष। और पृथ्वी की भांति ही ग्लोब जो है यह अपने अक्ष पर चारों तरफ जो है घूम सकता है। जैसा कि अभी हम आप लोग को जो है ग्लोब के ग्लोब का तस्वीर अभी आप लोग देखे स्क्रीन पर, है ना, ग्लोब देख रहे थे, मूव कर रहा था, चारों तरफ घूम रहा था। उसी प्रकार से हमारी पृथ्वी भी घूमती है और ग्लोब भी जो है आपको दिखाया गया। देखिए यह जो ग्लोब जो है यह अपने अक्ष पर, ठीक है, यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं, यह अपने अक्ष पर साढ़े तेईस डिग्री और अपने कक्ष पर, है ना, साढ़े छियासठ डिग्री झुकी हुई है। यानी कि अपने अक्ष पर जो है पृथ्वी का झुकाव साढ़े तेईस डिग्री है और कक्ष पर इसका जो झुकाव है वह है साढ़े छियासठ डिग्री। तो ये कक्षीय झुकाव और अक्षीय झुकाव क्या होता है, इसको हम लोग समझ लेते हैं। पृथ्वी जो है अपने अक्ष पर साढ़े तेईस डिग्री और कक्ष पे साढ़े छियासठ डिग्री मतलब कि झुकी हुई है, है ना। तो अक्ष का मतलब ये होता है, जैसे अभी आप लोग देखें इसका जो अक्ष था, जैसे हम लोग इससे पहले वाले ग्लोब का एक तस्वीर आपको देखें ना, जिसमें ग्लोब मूव कर रहा था चारों तरफ, है ना, घूम रहा था पृथ्वी की तरफ, तो वो जो जिस एंगल पर वो मुड़ा हुआ है, है ना, यानी कि अपने अक्ष पर वह जितना झुका हुआ है उसी को हम लोग बोलते हैं अक्षीय झुकाव, है ना, और वह जो है साढ़े तेईस डिग्री है। कक्षीय झुकाव की बात करें कि कक्षीय कोण जो हमारा साढ़े छियासठ डिग्री होता है वह क्या है, तो पूरे सौरमंडल में जितने भी ग्रह हैं, है ना, पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ वे चक्कर लगाते हैं, है ना, पता है आप सभी को, पृथ्वी पर सौरमंडल में जितने भी ग्रह हैं वे सभी ग्रह सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाते हैं, उनकी परि, उसकी परिक्रमा करते हैं। तो वहां से जो उसका एंगल बनता है, वहां से जो सूर्य के सापेक्ष में कोण बनता है, उस कोण को हम लोग बोलते हैं कक्षीय कोण। तो याद रखिएगा कि पृथ्वी जो है वह अपने अक्ष पर साढ़े तेईस डिग्री और अपने कक्ष पर, है ना, साढ़े छियासठ डिग्री झुकी हुई है। तो आप लोग पृथ्वी के अक्षीय झुकाव और कक्षीय झुकाव के बारे में देखें, हम लोग उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव के बारे में हम लोग अध्ययन किए। आइए आगे चलते हैं और आगे अब हम लोग बात करने वाले हैं काल्पनिक रेखा के बारे में। ग्लोब और काल्पनिक रेखा ये आपका अध्याय था, ग्लोब के बारे में आप लोग अध्ययन किए। छोटा सा प्रतिरूप है, इसके जो ऊपर का ध्रुव होता है उसको उत्तरी ध्रुव बोलते हैं, नीचे वाले ध्रुव को दक्षिणी ध्रुव बोलते हैं, है ना। फिर हम लोग देखें कि दोनों ध्रुवों को मिलाने वाली रेखा को हम लोग कक्ष बोलते हैं। फिर हम लोग क्या देखें कि यह पृथ्वी जो है या ग्लोब कह सकते हैं, उस जो उसका छोटा सा प्रतिरूप है वो अपने अक्ष पर साढ़े तेईस डिग्री और अपने कक्ष पर साढ़े छियासठ डिग्री झुका हुआ है। आइए काल्पनिक रेखा की बात करें तो देखिए ग्लोब पर बहुत सी छोटी बड़ी रेखाएं खींची हुई होती है, है ना। कुछ रेखाएं ऊर्ध्व तथा कुछ रेखाएं क्षैतिज होती है। ऊर्ध्व मतलब सीधा, है ना, जिसको हम लोग वर्टिकल भी बोलते हैं, और क्षैतिज मतलब होता है हॉरिजॉन्टल, ठीक है। देखिए कुछ जो है पृथ्वी पर, पृथ्वी पर ऐसी कोई रेखा नहीं खींची गई। देखिए इसके नीचे लिखा गया है कि पृथ्वी पर ऐसी रेखाएं अथवा वृत्त नहीं है। ऐसा आप नहीं सोचे कि हमारे पृथ्वी पर वास्तव में जो है इस प्रकार की कोई रेखा खींची गई है, आ, मतलब अक्षांश रेखा या काल्पनिक मतलब देशांतर रेखा, तो ऐसी कोई रेखा हमारी पृथ्वी पर नहीं खींची गई है, है ना। इसको हम लोग इस्तेमाल इसलिए करते हैं, ये काल्पनिक रेखा जो है हम लोग क्यों मानते हैं कि हमारे ग्लोब पर जो है इस प्रकार की काल्पनिक रेखा है, तो इससे हमें सुविधा ये होता है कि हम लोग किसी भी देश, कोई भी महाद्वीप, है ना, कोई भी समुद्र, कोई भी छोटा से छोटा सा स्थान, है ना, उसकी स्थिति को हम लोग आसानी से जान सकते हैं इन दो रेखाओं की वजह से, अक्षांश और देशांतर रेखाओं की वजह से, जिसके बारे में अभी हम लोग बहुत कुछ बात करने वाले हैं। तो इसमें हम लोग यह देखें कि ग्लोब पर बहुत सी छोटी बड़ी रेखाएं खींची हुई होती है और वे सभी रेखाएं जो है वे काल्पनिक होती हैं, और कुछ रेखाएं जो है वह ऊर्ध्व होती है यानी कि वर्टिकल होती है, और कुछ रेखाएं क्षैतिज यानी कि हॉरिजॉन्टल होती है, है ना। ये रेखाएं जो है एक दूसरे को काटती है और इनके काटने से इनके काटने से जो है एक जाल का निर्माण होता है, ठीक है। इनके काटने से एक जाल का निर्माण होता है और उस जाल के बारे में अभी हम लोग आगे देखेंगे, है ना। उस जाल को हम लोग कहते हैं ग्रिड, उसके बारे में अभी हम लोग अध्ययन करेंगे आगे। चलिए, तो ये जो है काल्पनिक रेखा है और अभी हम आपको बताएं कि ऐसी कोई रेखा पृथ्वी पर नहीं खींची गई है और ये जो रेखा है यह ग्लोब पर खींचा गया है ना। इसकी सहायता से किसी स्थान व देश की सही स्थिति का निर्धारण हम लोग छोटा से छोटा कोई भी स्थान हो उसका निर्धारण हम लोग आसानी से कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं आगे हम लोग देखेंगे। चलिए आगे चलते हैं। अब हम लोग थोड़ा सा अक्षांश रेखा को समझ लेते हैं, है ना। देखिए भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा, अक्षांश रेखा जो है हमारी पृथ्वी पर पूरब दिशा से पश्चिम दिशा की तरफ खींची गई है, है ना। और देखिए ये भूमध्य रेखा जो यहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे, ठीक है, यहाँ पर जो है आप यहाँ पर तस्वीर में देख रहे होंगे इस प्रकार से, यहाँ पर जो है आपको इक्वेटर लिखा हुआ है, ये इक्वेटर देखिए, ये जो इक्वेटर लिखा हुआ है ना, यही इक्वेटर को हम लोग हिंदी में बोलते हैं भूमध्य रेखा या फिर विषुवत वृत्त बोलते हैं या फिर विषुवत रेखा बोलते हैं। हम लोग अक्षांश रेखा को अक्षांश वृत्त कह सकते हैं, लेकिन देशांतर रेखा को हम लोग देशांतर वृत्त नहीं कह सकते हैं। क्यों नहीं कह सकते, हम लोग आगे देखेंगे, ठीक है। तो अभी हम लोग बात कर लेते हैं। तो हम लोग सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पे अक्षांश रेखाओं की। तो अक्षांश रेखा में आप देखें कि जो हमारी ग्लोब पर जो अक्षांश रेखा खींचा गया है यह पूर्व से पश्चिम दिशा की तरफ खींचा गया है, प्रत्येक एक डिग्री के अंतराल पर खींचा गया है, है ना।
और इसी रेखा में जो है इनमें से आ, कुछ रेखाएं महत्वपूर्ण है हमारे लिए, जैसे आप लोग कर्क रेखा का नाम सुने होंगे, मकर रेखा, आर्कटिक रेखा, अंटार्कटिक रेखा, भूमध्य रेखा, ये सभी जो रेखाएं हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है। और क्यों महत्वपूर्ण है, बारी बारी से हम लोग रेखा को देखते हैं, आप खुद ब खुद जो है उसको समझ जाइएगा क्यों हमारे लिए महत्वपूर्ण है। तो देखिए हम लोग देखें कि भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा, यहाँ पे देखिए भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा पृथ्वी को, है ना, पृथ्वी को दो बराबर हिस्सों यानी कि उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध, है ना, उत्तरी गोलार्ध तथा दक्षिणी गोलार्ध में बांटने वाली काल्पनिक रेखा है। जो विषुवत रेखा है या फिर उसको इसको हम लोग भूमध्य रेखा बोलते हैं, ये हमारे पृथ्वी को दो बराबर भागों में विभाजित कर देती है। जैसा कि यहाँ पे जो है आप तस्वीर में देख रहे हैं, यहाँ पे जो इक्वेटर लिखा हुआ है, है ना, और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि हमारे पृथ्वी को दो गोलार्धों में बांट रहा है, एक गोलार्ध आपको यहाँ ऊपर में और एक गोलार्ध जो है आप यहाँ पर नीचे में देख रहे हैं। तो जो ऊपर वाला गोलार्ध होता है, गोलार्ध का मतलब क्या होता है, गोला का आधा भाग, है ना। तो जो ऊपर का हिस्सा होता है उसको हम लोग बोलते हैं उत्तरी गोलार्ध, और जो नीचे का हिस्सा होता है उसको हम लोग बोलते हैं दक्षिणी गोलार्ध, ठीक है। विषुवत रेखा के दोनों तरफ की कोणीय दूरी 180 डिग्री है। देखिए कोई भी सरल रेखा, जैसे मान लेते हैं कि यहाँ पे देखिए ये एक सरल रेखा है, है ना, तो इस सरल रेखा पर ये जो एंगल बनेगा, ये जो कोण बनेगा, ये कितने डिग्री का एंगल बनेगा, तो आप कहेंगे कि यहाँ पर जो ये कोण बनेगा, ये कोण बनेगा 180 डिग्री का, है ना, ये 180 डिग्री का एंगल बनेगा। तो उत्तरी गोलार्ध को जो है, विषुवत रेखा के दोनों तरफ जो है कोणीय दूरी यदि देखें तो दोनों तरफ कोणीय दूरी जो है वो टोटल 180 डिग्री और 180 डिग्री। तो देखिए इसके ऊपर में भी यहाँ पर जो है इस प्रकार आप देख सकते हैं, ये आपका 180 डिग्री, और उसके बाद जो है यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं, यहाँ पर ये आपका 180 डिग्री, है ना। तो इस प्रकार से विषुवत रेखा के दोनों तरफ की कोणीय दूरी जो है वह 180 डिग्री है। उत्तरी गोलार्ध को स्थल गोलार्ध तथा दक्षिणी गोलार्ध को जल गोलार्ध भी कहा जाता है। हम लोग देखें कि विषुवत वृत्त जो है या फिर भूमध्य रेखा जो है हमारी पृथ्वी को दो गोलार्धों में बांटता है, और जो ऊपर वाला गोलार्ध होता है उत्तर दिशा की तरफ उसको बोलते हैं उत्तरी गोलार्ध, और जो दक्षिण दिशा की तरफ होता है नीचे उसको बोलते हैं दक्षिणी गोलार्ध। लेकिन हम लोग उत्तरी गोलार्ध को जो है स्थल गोलार्ध के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? स्थल गोलार्ध के नाम से जानते हैं, ठीक है। और अगर बात करें दक्षिणी गोलार्ध को तो इसको हम लोग जल गोल, जल गोलार्ध के नाम से जानते हैं ना। आखिर क्यों जानते हैं, क्यों कहते हैं इसे स्थल गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध को हम लोग जल गोलार्ध कहते हैं, इसके बारे में देख लेते हैं। तो देखिए यहां पर आप देख रहे हैं पृथ्वी का, है ना, पृथ्वी का अधिकांश स्थल भाग उत्तरी गोलार्ध में है और अधिकांश जलीय भाग, है ना, अधिकांश जलीय भाग जो है वह दक्षिणी गोलार्ध में है, ठीक है।
अधिकांश जलीय भाग जो है यह दक्षिणी गोलार्ध में है। यहाँ पर देख रहे हैं अधिकांश जो जलीय भाग है वह दक्षिणी गोलार्ध में है। तो हम लोग देखें कि जो स्थल भाग है, पृथ्वी पर का जो स्थल भाग है वो ज्यादा स्थलीय भाग उत्तरी गोलार्ध में, इसीलिए हम लोग उत्तरी गोलार्ध को स्थल गोलार्ध के नाम से जानते हैं। और जलीय भाग जो है वह ज्यादातर जो है उसका क्षेत्रफल ज्यादा दक्षिणी गोलार्ध में है, इसलिए हम लोग इसको जलीय गोलार्ध के नाम से भी जानते हैं। तो आप लोग भूमध्य रेखा के बारे में अध्ययन किए, विषुवत रेखा के बारे में, गोलार्ध के बारे में आप लोग देखे, है ना, किस किस नाम से गोलार्ध को हम लोग जानते हैं। चलिए आगे चलते हैं और आगे हम लोग देखते हैं, देखिए विषुवत रेखा, है ना, यहां पर जो है आप देख रहे हैं विषुवत वृत्त अथवा भूमध्य रेखा के समानांतर रेखाओं को, है ना, अक्षांश वृत्त कहते हैं। क्या कहते हैं? अक्षांश वृत्त कहते हैं या फिर अक्षांश रेखा कहते हैं। देखिए यहां पे जो है ये आप इक्वेटर लाइन देख रहे हैं, ये आपका भूमध्य रेखा, और इसी के समानांतर, है ना, यानी इसी के समानांतर जो है प्रत्येक एक एक डिग्री के अंतर पर उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध दोनों गोलार्धों में जो है प्रत्येक एक एक डिग्री के अंतराल पर काल्पनिक रेखा खींची गई है और उसी को हम लोग बोलते हैं अक्षांश रेखा। हम लोग पहले भी देखे अक्षांश रेखा कैसे खींची गई है, पूरब से पश्चिम दिशा की तरफ, ठीक है। चलिए अक्षांश वृत्त जो है हम लोग देखें कि अक्षांश वृत्त परस्पर समानांतर होते हैं तथा ध्रुवों की ओर क्रमशः छोटे होते जाते हैं। देखिए इसके बारे में समझते हैं। यहां पर आप देख रहे हैं ये जो आप सबसे बड़ा अक्षांश वृत्त है ना, अगर सबसे बड़ा अक्षांश वृत्त की बात करें या फिर सबसे बड़ी अक्षांश रेखा की बात करें तो वह होगा हमारा इक्वेटर लाइन यानी कि विषुवत रेखा, ठीक है। और देखिए यहां से क्या है, इक्वेटर लाइन जो है धीरे, ये इक्वेटर लाइन के बाद उत्तरी गोलार्ध में और दक्षिणी गोलार्ध में, है ना, विषुवत रेखा के ऊपर और नीचे दोनों गोलार्धों में जो एक एक डिग्री के अंतराल पर रेखा खींची गई है वो धीरे धीरे आप लोग देख रहे हैं, यहां पर देखिए धीरे धीरे जो ये रेखा छोटी होती जा रही है, है ना, और उत्तरी गोलार्ध में जाकर के जो है वहां पर नगण्य हो जाती है, न के बराबर होती है। और उसी प्रकार से दक्षिणी गोलार्ध में भी आते आते जो है वह जीरो हो जाती है एकदम, मतलब नगण्य के बराबर हो जाती है। वो हमारा 90 डिग्री होता है लेकिन वो नगण्य हो जाती है, पता नहीं चल पाता है कि वो एक मतलब वहां पर एक रेखा खींचा गया है, ठीक है। तो देखिए हम लोग देखें कि अक्षांश वृत्त जो है ये परस्पर समानांतर होते हैं और यह रेखाएं पूरब से पश्चिम की तरफ एक डिग्री की दूरी पर खींची गई है, है ना। कुल अक्षांश रेखाओं की संख्या एक सौ इक्यासी होती है। चलिए इसके बारे में देख लेते हैं। तो कुल अक्षांश रेखाओं की संख्या जो है कितनी होती है, तो एक सौ होती है। कहीं कहीं पर जो है आप लोग इसकी संख्या को एक सौ उनासी भी देखे होंगे, ठीक ना। इसकी संख्या जो है कहीं कहीं पर आपको एक सौ उनासी भी देखने के लिए मिलेगा। तो आखिर इस अक्षांश रेखा की संख्या कहीं पर एक सौ इक्यासी और कहीं पर एक सौ उनासी क्यों दिया हुआ होता है? तो देखिए, अगर हम बात करें तो ये जो हमारा इक्वेटर लाइन ये कितना डिग्री होता है? जीरो डिग्री का एंगल होता है। यहाँ पर आप देख रहे हैं ये आपका जीरो डिग्री का एंगल हो गया, है ना। तो ये आपका इक्वेटर लाइन यहाँ पे जीरो डिग्री हो गया। और यहाँ से हम लोग देखें कि प्रत्येक एक एक डिग्री के अंतराल पर जो है उत्तरी गोलार्ध में भी और दक्षिणी गोलार्ध में भी रेखाएं खींची गई है। तो इसी प्रकार से एक डिग्री, दो डिग्री, तीन डिग्री, चार डिग्री करते करते, अच्छा सबसे पहले ये बताइए, ये जो है ये रेखा यहाँ पे यदि पूछा जाए बताइए ये कितने डिग्री का एंगल है, तो आप कहेंगे कि ये 90 डिग्री का एंगल है, है ना। उसी प्रकार से देखिए यहां से एक डिग्री, जीरो डिग्री के बाद फिर एक, दो, तीन, चार होते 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 उत्तरी ध्रुव पर जब पहुंचता है तो 90 डिग्री हो जाता है, और फिर जीरो डिग्री से होते होते जो है जब नीचे आता है तो ये भी यहां पर 90 डिग्री हो जाता है। तो इस प्रकार से यहां से हम रेखाओं की बात करें तो उत्तरी गोलार्ध में कितना हो गया, जीरो डिग्री को छोड़ दे तो एक से लेकर नब्बे तक नब्बे, है ना। ये एक से लेकर के नब्बे तक देखे तो आपको उत्तरी गोलार्ध में आपको मिल गया नब्बे, है ना, यहाँ पे आपको नब्बे मिल गया। और नीचे बात करें तो यहाँ पे भी एक से लेकर के और नब्बे तक में कितनी रेखा मिल जाएगी आपको, नब्बे रेखा मिल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ से नब्बे और प्लस नब्बे, है ना, नब्बे और प्लस नब्बे कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ से नब्बे और प्लस नब्बे कितना होगा, यहाँ से नब्बे और नब्बे टोटल आपका हो जाए कितना, एक सौ अस्सी, है ना। यहां से आपका टोटल रेखा आ जाएगा एक सौ अस्सी, ठीक है। देखिए यहां से जो है टोटल रेखा आपका आ जाएगा 180। और यहां पे जो है जो आप जीरो डिग्री देख रहे हैं विषुवत वृत्त को, अगर इसको 180 में जोड़ दिया जाए, है ना, अगर इसको जो है हम 180 में जोड़ देते हैं, 180 में प्लस कर देते हैं वन, है ना, तो 180 में जब हम प्लस वन करेंगे तो टोटल अक्षांश रेखा की संख्या यहां पर कितना आ गया, एक सौ इक्यासी। ये तो हम लोग देख लिए कि एक सौ इक्यासी कैसे होता है। आइए बात करते हैं कि एक सौ उनासी भी क्यों दिया हुआ होता है और एक सौ उनासी कैसे होगा। तो देखिए एक्चुअली होता क्या है कि वास्तविक रूप से यहां पर जो है आप उत्तरी ध्रुव में देख रहे हैं, आपको हम बताएं कि उत्तरी ध्रुव पर जो है ये रेखा आप देख रहे हैं कि बहुत छोटी सी रेखा होती है, ठीक है, और ये मतलब विलुप्त हो जाती है, पता नहीं चल पाता है कि यहां पर कोई रेखा, काल्पनिक रेखा खींची गई है। उसी प्रकार से अब यहां पर एक रेखा कम हो गई, उसी प्रकार से यहां दक्षिणी, ये जो आपका दक्षिणी ध्रुव है यहां पर भी आकर के 90 डिग्री की जो रेखा होती है ये भी विलुप्त हो जाती है, मतलब बहुत छोटा सा होता है, है ना, और छोटा होने की वजह से विलुप्त हो जाता है। तो एक रेखा आपका यहां से विलुप्त हो गया, ठीक है, तो एक रेखा जो है आपका यहाँ से विलुप्त हो जाएगा। तो टोटल अगर हम लोग एक सौ इक्यासी में से दो को माइनस कर दे तो कितना होगा, एक सौ उनासी रेखा होगा। तो इस प्रकार से जो है कहीं पर आपको एक सौ इक्यासी भी मिलेगा और कहीं पर आपको एक सौ उनासी भी मिलेगा। सबसे बड़ी अक्षांश रेखा की हम लोग बात कर लिए। सबसे बड़ी अक्षांश रेखा कौन सी है? भूमध्य रेखा या फिर विषुवत रेखा। चलिए आगे देखते हैं। तो दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी 111 किलोमीटर होती है। दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी कितना होता है? 111 किलोमीटर। जैसे एक डिग्री है ना, और उसके बाद आपका दो डिग्री, इस दोनों रेखा के बीच की अगर हम लोग डिस्टेंस की बात करें तो ये डिस्टेंस आपका आएगा 111 किलोमीटर। तो हम लोग अक्षांश रेखा के बारे में कुछ अध्ययन किए। चलिए आगे चलते हैं। देखिए अब हम लोग बात करते हैं कुछ मुख्य जो अक्षांश रेखा है, जो हम आपको पहले बताएँ कि हमारे लिए कुछ मुख्य अक्षांश रेखा है, जैसे आ, आपका कर्क रेखा हो गया, मकर रेखा हो गया, आर्कटिक रेखा हो गया, अंटार्कटिक रेखा हो गया, है ना। और उसके बाद आपका भूमध्य रेखा, विषुवत रेखा, जो कि दो गोलार्ध में बांटता है। तो ये सब जो है हमारे लिए आ, ये मुख्य अक्षांश रेखाएँ हैं, ठीक है। और यहां देखिए अक्षांश वृत्त पृथ्वी को विभिन्न जलवायु क्षेत्रों में विभाजित करने में सहायक होते हैं, ठीक है। यहां से जो है तीन कटिबंध में बांटा गया है, और पहला कटिबंध है हमारा उष्ण कटिबंध, है ना। उसके बाद आपको यहाँ पे जो है उत्तरी शीतोष्ण कटिबंध नजर आ रहा होगा, और जस्ट यहाँ पे देखेंगे तो आपको दक्षिणी शीतोष्ण कटिबंध, उसके ऊपर जो है आप देखेंगे यहाँ पे तो उत्तरी ध्रुव में जो है यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा शीत कटिबंध, उत्तरी शीत कटिबंध, और यहाँ पे जो है नीचे आपको दिखाई दे रहा होगा दक्षिणी शीत कटिबंध, ठीक है। तो इस प्रकार से तीन कटिबंधों में बांटा गया। यह हमारा जलवायुीय क्षेत्र में जो है विभाजित किया गया तीन कटिबंध में। कौन कौन? तो हमारा हम लोग देखें उष्ण कटिबंध, शीतोष्ण कटिबंध और शीत कटिबंध, ठीक है। तो इस कटिबंध के बारे में जो है हम लोग विस्तृत रूप से बात करेंगे अगले चैप्टर में, ठीक है, उस अध्याय में हम लोग देखेंगे, ठीक है। देखिए अब हम लोग बात कर लेते हैं कर्क रेखा के बारे में। हम लोग देखें कर्क रेखा हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि भारत के जो है आठ राज्यों से होकर के कर्क रेखा गुजरती है, और वे कौन-कौन से राज्य हैं देखिए आपको हम दिखाते हैं। सबसे पहले यहां पे देखिए ये जो एक नंबर लिखा हुआ है ये आपका हो गया गुजरात, है ना। यहां पर जो आप दो नंबर में देख रहे हैं ये आपका हो गया राजस्थान। उसके बाद जो आप यहां पे तीन नंबर में देख रहे हैं ये आपका हो गया मध्य प्रदेश। उसके बाद यहां पे देखिए चार नंबर में यहां पर आपका होगा छत्तीसगढ़। पांच नंबर की बात करें तो यहां पे झारखंड। छह नंबर की बात करें तो ये आपका हो गया आ, मतलब पश्चिम बंगाल, वेस्ट बंगाल। और सात नंबर की बात करें तो त्रिपुरा, और आठ नंबर की बात करें तो मिजोरम। आप लोग मैप में देखें ये जो है इक्वेटर लाइन, ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, है ना। तो ये जो है आपका इक्वेटर लाइन है और ये हमारे देश के आठ राज्यों से होकर के गुजरती है। और वे कौन-कौन से राज्य हैं उन सभी राज्य के नाम आप लोग देखें। और ये रेखा जो है भारत के बीचों बीच गुजरती है, ठीक है। चलिए अब हम लोग बात कर लेते हैं देशांतर रेखा के बारे में, ठीक है। देखिए तो देशांतर रेखा में जो है ग्लोब पर उत्तर से दक्षिण की ओर कुछ ऊर्ध्व रेखाएं खींची गई, जैसा कि अभी हम लोग अक्षांश रेखा के बारे में अध्ययन किए, अध्ययन किए ना अक्षांश रेखा के बारे में। तो अक्षांश रेखा जो था वह क्षैतिज खींचा गया था, है ना, वो क्षैतिज था, हॉरिजॉन्टल रूप में खींचा गया था। और ये जो हमारी देशांतर रेखा जो खींचा गया है, यह खींचा गया है उत्तर से दक्षिण दिशा की तरफ, है ना, उत्तर से दक्षिण दिशा की तरफ यह रेखा खींचा गया है और ये ऊर्ध्व रेखाएं हैं और इसे ही जो है हम लोग कहते हैं देशांतर अर्धवृत्त, है ना, या देशांतर रेखाएं, है ना। तो हम लोग इसको देशांतर अर्धवृत्त या फिर देशांतर रेखा कहते हैं, इसे हम लोग देशांतर वृत्त नहीं कह सकते हैं। हम आपको पहले ही बताएं कि अक्षांश रेखा को हम लोग अक्षांश वृत्त कह सकते हैं, लेकिन देशांतर रेखा को हम लोग देशांतर वृत्त नहीं कह सकते हैं, ठीक है। चलिए यहां पे थोड़ा समझ लीजिए। देखिए यहां पर जो है, यहां पर ये देखिए, ये जो आप देख रहे हैं यहां से ये जो लाइनिंग यहां पे गया है, ये आपका इक्वेटर है, है ना। ये जो इक्वेटर है ये चारों तरफ जो है इस प्रकार से मूव करेगा, है ना, चारों तरफ जो है इस प्रकार से मूव करेगा और चारों तरफ जो है इस प्रकार से गोल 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 मूव करेगा तो एक वृत्त का निर्माण करेगा, है ना। और ये कौन सी रेखा है, तो ये अक्षांश रेखा है और ये एक वृत्त का निर्माण कर रही है, आप देख रहे हैं चारों तरफ, है ना। उसके बाद जो है इक्वेटर लाइन के बाद आपको एक डिग्री की बात करें तो ये भी जो एक डिग्री का होगा वो भी जो है इस प्रकार से गोल मूव करेगा चारों तरफ, है ना, तो इस प्रकार से मूव करेगा। तो इसीलिए हम लोग कहते हैं कि अक्षांश रेखा जो है उसको हम लोग अक्षांश वृत्त कह सकते हैं। लेकिन अगर देशांतर रेखा की बात करें तो देखिए यहां पर आकर के देशांतर रेखा जो है दोनों ध्रुव पर मिल जा रहा है। यहां पर देखिए, यहां पर देशांतर रेखा को आप देख रहे हैं, अच्छा आपको हम दिखाते हैं, देखिए ये जो है, देखिए यहां पर ये देशांतर रेखा दोनों ध्रुवों पर, देखिए यहां से, यहां से आया उत्तरी ध्रुव से और दक्षिणी ध्रुव पर आकर के यहां पे मिल गया। उसी प्रकार से फिर अगली रेखा को देखिए, यह भी उत्तरी ध्रुव से आया और आकर के यहां पर ये दक्षिणी ध्रुव पर जाकर के मिल गया। तो ये जो है दोनों ध्रुवों से जाकर के मिल जाता है, ठीक है। और यह जो है पूरे वृत्त का निर्माण नहीं कर पाता है, गोलाकृति नहीं बना पाता है, और इसीलिए जो है हम लोग देशांतर रेखा को देशांतर वृत्त नहीं कहते हैं, बल्कि कहते हैं इसे देशांतर अर्धवृत्त, ठीक है। तो आप लोग ये समझ चुके हैं कि अक्षांश रेखा को अक्षांश वृत्त क्यों कह सकते हैं, है ना, और देशांतर रेखा को देशांतर वृत्त क्यों नहीं कह सकते हैं, ये आप समझ चुके हैं। चलिए आइए देशांतर रेखा के बारे में कुछ और जानकारी लेते हैं। देखिए देशांतर रेखा, है ना, देखिए को बताते हैं।
देखिए देशांतर रेखा है ना, देशांतर रेखाएँ समानांतर नहीं होती है, है ना, परंतु वे सभी लंबाई में समान होती है, समानांतर नहीं होती। जैसे हम लोग देखे थे अक्षांश रेखा में कि एक अक्षांश रेखा ऐसे है, फिर उसके समानांतर जो है दूसरी अक्षांश रेखा कुछ इस प्रकार की है, फिर उसके समानांतर तीसरी अक्षांश रेखा इस प्रकार की है, फिर उसके समानांतर चौथी अक्षांश रेखा इस प्रकार की है। तो अक्षांश रेखाएँ परस्पर समानांतर होती है, लेकिन देशांतर रेखा जो है वो समानांतर नहीं होती है। लेकिन हम ये कह सकते हैं कि उसकी जो लंबाई है, है ना, यहां पर ये जो आप डिस्टेंस इसका देख रहे हैं, ये जो लेंथ इसका देख रहे हैं लंबाई, है ना, ये जो लंबाई है वे लंबाई जो है वो बराबर होती है। ठीक है, देशांतर रेखाओं के बीच, है ना, यहां पे देखिए देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी ध्रुवों की ओर क्रमशः कम होती जाती है, है ना। देशांतर रेखा जो है ध्रुव के पास जैसे ही जाता है, धीरे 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 इसकी दूरी क्या हो गया, कम हो गया, है ना। उसके बाद भूमध्य रेखा, है ना, और भूमध्य रेखा पर आकर इनकी आपसी दूरी अधिकतम हो जाती है। ठीक है, देखिए ये आपका मान लेते हैं इक्वेटर लाइन हो गया, ठीक, ये आपका इक्वेटर लाइन हो गया, और यहां से जो है देशांतर रेखा कुछ इस प्रकार से खींची गई है, है ना, और हमारा पृथ्वी जो है, ठीक है, और हमारा ग्लोब आप कह सकते हैं जो उसका प्रतिरूप है, वो ग्लोब जो है वो तो गोल है, है ना, और गोल होने के वजह से ये आपका इक्वेटर हो गया, और यहां से जो है मान लीजिए आपका जो है ये आपका उत्तरी ध्रुव हो गया, और ये नीचे जो है आपका दक्षिणी ध्रुव हो गया, है ना। तो जैसे जैसे ये ध्रुवों के पास जाएगा इसकी दूरी जो है वो कम होती जाएगी, लेकिन जो इक्वेटर लाइन यहां पर आप देख रहे हैं विषुवत रेखा, यहां पर इसकी दूरी जो है वो क्या होगी, अधिक होगी, है ना। जैसा कि आप लोग यहाँ पे तस्वीर में भी देख सकते हैं, है ना, किसका दूरी जो है आप यहाँ पर ज्यादा देख रहे हैं, जैसे जैसे यहाँ पे जाएगा धीरे धीरे जो है यहाँ पर दूरी इसका कम हो जाएगा। सभी देशांतर रेखाएं ध्रुवों पर मिल जाती है, जिसके बारे में हम लोग चर्चा कर लिए। अब हम लोग आगे चलते हैं और आगे देखते हैं। देखिए देशांतर रेखा, है ना, जीरो डिग्री, ठीक है, देखिए देशांतर रेखा इंग्लैंड में लंदन के पास स्थित ग्रीनविच वेधशाला से, है ना, गुजरती है और उसे जो है जीरो डिग्री मान करके किया जाता है। देखिए जीरो डिग्री, ये जो आप यहां पर जो जीरो डिग्री देशांतर रेखा यहां पे देख रहे हैं, देखिए ये जो जीरो डिग्री आप देशांतर रेखा यहां पे देख रहे हैं ना, ये जो देशांतर रेखा है यह ग्रीनविच के, है ना, लंदन के ग्रीनविच शहर से ये रेखा गुजरती है, है ना, ग्रीनविच वेधशाला से यह रेखा गुजरती है। और इस रेखा को क्या नाम दिया गया है, इस रेखा को नाम दिया गया है मुख्य या प्रधान मध्याह्न रेखा, है ना। इसे हम लोग मुख्य या फिर प्रधान मध्याह्न रेखा के नाम से हम लोग इसको जानते हैं।
और जिस प्रकार विषुवत वृत्त हमारा ज़ीरो डिग्री माना जाता है है ना, जिसे यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है कि इसे विषुवत वृत्त के समान जो है ज़ीरो डिग्री माना जाता है। जैसे हम लोग अक्षांश रेखा में ज़ीरो डिग्री किसको मानते हैं? इक्वेटर लाइन को, अक्षांश मतलब विषुवत वृत्त को।
कम ही टाइम
उसी प्रकार से देशांतर रेखा में हम लोग ज़ीरो डिग्री मानते हैं मुख्य या प्रधान मध्याह्न रेखा को।
कम है
ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। अक्षांश रेखाएँ विषुवत वृत्त के उत्तर और दक्षिण में होती है, जबकि देशांतर रेखाएँ मध्याह्न रेखा के पूरब और पश्चिम में होती है। देखिए यहाँ पर यह आपका इक्वेटर हो गया, ठीक है, ये जो है यहाँ पर यह आपका इक्वेटर हो गया, और इक्वेटर के बाद जो है अगर अक्षांश रेखा की बात करें तो इसके उत्तर में होगा इस प्रकार से, या फिर कह सकते हैं कि इसके दक्षिण में होगा इस प्रकार से, है ना।
प्रॉब्लम क्या पता था इतना
लेकिन अगर हम लोग देशांतर रेखा की बात करें, है ना, देखिए देशांतर रेखा की बात करेंगे तो ये देखिए ये आपका ज़ीरो डिग्री देशांतर रेखा, यहाँ पर आप लोग देख रही है आपका ज़ीरो डिग्री देशांतर रेखा हो गया। और यहाँ से अगर हम लोग एक डिग्री, दो डिग्री, तीन डिग्री देशांतर रेखा की बात करेंगे तो या तो वो पूरब दिशा में होगा, है ना, या तो वो पश्चिम दिशा में होगा, या तो वो पूरब दिशा में होगा। और अक्षांश रेखा जो होता है वह विषुवत वृत्त के या तो उत्तर में होगा या फिर दक्षिण में होगा। चलिए आगे देखते हैं, इसके पूर्व दिशा की रेखाएँ पूर्वी देशांतर रेखाएँ तथा पश्चिम दिशा की रेखाएँ जो है वह क्या कहलाती है? वह कहलाती है पश्चिमी देशांतर रेखाएँ, है ना। जो इसके पूर्व में देशांतर रेखा होती है उसको हम लोग कहते हैं पूर्वी देशांतर रेखा, और जो इसके पश्चिम में देशांतर रेखा होती है उसको हम लोग कहते हैं पश्चिमी देशांतर रेखा। ठीक है, तो देशांतर रेखा के बारे में आप लोग अध्ययन किए। चलिए आगे चलते हैं और कुछ जानकारी ले लेते हैं हम लोग। देखिए देशांतर रेखाओं, ठीक है, यहां पर देखिए देशांतर रेखाओं की संख्या जो है, देशांतर रेखाओं की संख्या के आगे पूरब अथवा पश्चिम लिखना आवश्यक होता है। जैसे मान लीजिए हम कहते हैं कि 60 डिग्री देशांतर, है ना, यहां से हम आपको बोल दिए कि चलिए 60 डिग्री जो है यह देशांतर रेखा है। तो ये जो 60 डिग्री देशांतर रेखा है ये कौन सी देशांतर रेखा है, मतलब क्लियर नहीं हो पाएगा, पूर्वी देशांतर रेखा है कि पश्चिमी देशांतर रेखा है। इसलिए हमें देशांतर रेखाओं की संख्या के आगे पूरब अथवा पश्चिम लिखना जो है वह आवश्यक होता है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। देशांतर रेखाओं की कुल संख्या 360 होती है, जिसमें 180 देशांतर रेखा ग्रीनविच रेखा के पूर्व में, ठीक है, और पूर्व की ओर, तथा 180, 180 देशांतर रेखाएँ ग्रीनविच रेखा के पश्चिम की ओर होती है। ठीक है, 180 हो गया पूर्व और 180 हो गया कहां पर, पश्चिम में, तो टोटल कितना हो जाएगा 360 रेखा हो गया। दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी चार मिनट या एक सौ ग्यारह दशमलव तीन दो किलोमीटर होती है। जैसा कि हम लोग देखें अक्षांश, दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी कितना होता है 111 किलोमीटर। उसी प्रकार से दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी कितना होता है, अगर किलोमीटर में बात करें डिस्टेंस में, है ना, तो ये आपका दूरी हो जाए कितना एक सौ ग्यारह दशमलव।
तीन दो किलोमीटर। और अगर समय की बात करें तो समय होगा चार मिनट। चार मिनट का अंतर होता है। चलिए अब आपको बता देते हैं कि चार मिनट का अंतर कैसे होता है। देखिए, चार मिनट का आप अंतर देख लीजिए। यहां पर आप देख रहे हैं कि डिग्री की कुल संख्या, तो आइए आपको हम दिखाते हैं यहां से कि देशांतर रेखाएं जो है, दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी चार मिनट कैसे होता है। तो देखिए, डिग्री की कुल संख्या कितना है, 360 है, है कि नहीं। और उसके बाद दिनों में घंटों की कुल संख्या कितना होता है, 24 घंटा होता है एक दिन में, है ना। इसलिए प्रति घंटे डिग्री की संख्या कितना होगा, अगर 360 में अगर हम 24 से भाग देंगे तो कितना आएगा, 15 आएगा, है ना। और चूंकि एक घंटे में कितना मिनट होता है, 60 मिनट होता है, आपको पता है, है ना। और इसलिए 15 डिग्री कितने मिनट के बराबर हो गया, 60 मिनट के बराबर हो गया। तो हम कह सकते हैं कि इसलिए एक डिग्री बराबर 60 भागा 15 यानी कि कितना हो जाएगा, चार मिनट। तो आप लोग देखें कि चार मिनट का अंतर किस प्रकार से होता है, है ना। चलिए आगे बात करें तो अक्षांश रेखाएं देशांतर रेखाओं को काटती है और इनके काटने से जो वर्ग बनते हैं उसे हम लोग कहते हैं ग्रिड। क्या कहते हैं उसे हम लोग ग्रिड कहते हैं। हम लोग पहले भी देखे थे कि अक्षांश और देशांतर रेखाएं जो है वे परस्पर एक दूसरे को काटती है, तो उसे, उसे जो वर्ग बनता है, देखिए वर्ग क्या बनेगा, देखिए यहां पर देखिए तस्वीर में, यहां पर आप जो है खाली हिस्सा देख रहे हैं, यहां पर एक वर्ग का निर्माण हो रहा है। उसी प्रकार से यहां पे भी आप देख रहे हैं एक वर्ग का निर्माण हो रहा है, है ना। तो ये जो वर्ग का निर्माण होता है इसी वर्ग को हम लोग बोलते हैं ग्रिड। क्या बोला जाता है इसको, ग्रिड बोलते हैं। तो आप लोग ग्रिड के बारे में देखें, है ना। चलिए आगे चलते हैं, अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा, है ना। अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा के बारे में समझ लेते हैं। देखिए ग्लोब पर 180 डिग्री देशांतर रेखा दोनों तरफ से एक ही है। जैसे अभी हम आपको क्या बताएं कि जो जीरो डिग्री देशांतर रेखा होता है, है ना, जीरो डिग्री देशांतर रेखा, यह जीरो डिग्री देशांतर रेखा लंदन के ग्रीनविच वेधशाला से गुजरता है और इसके पूरब में एक एक डिग्री के अंतराल पर देशांतर रेखाएं हैं और पश्चिम में भी एक एक डिग्री के अंतराल पर देशांतर रेखाएं हैं। तो इस प्रकार से 180 पूरब और 180 पश्चिम, टोटल कितना हो जाएगा, 360 हो जाएगा, है ना। लेकिन जो 180 डिग्री है ना, देखिए जो 180 डिग्री जो देशांतर रेखा है, देखिए यहां पर है ना, यहां पे लिखा हुआ है इंटरनेशनल डेट लाइन, है ना, यही आपका 180 डिग्री देशांतर रेखा। तो ये जो 180 डिग्री देशांतर रेखा है ये दोनों तरफ से एक ही है, यानी कि जो है इसे हम लोग देखिए यहां पे लिखा हुआ है कि इसे हम पूर्वी या पश्चिमी देशांतर नहीं कहते हैं, ठीक है। इसे कहते क्या है इसके बारे में बात कर लें तो इसे कहा जाता है अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा। आप समझे अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा क्या है। तो हम लोग देखें कि जो हमारे पृथ्वी पर 180 डिग्री जो देशांतर रेखा खींची गई है उसे हम लोग पूर्वी देशांतर रेखा या फिर पश्चिमी देशांतर रेखा नहीं कहते हैं, उसे हम लोग क्या कहते हैं, तो उसी रेखा को हम लोग बोलते हैं अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा, है ना।
देखिए, इस रेखा के पूरब से पश्चिम जाने पर एक दिन की वृद्धि हो जाती है और अगर हम पश्चिम से, है ना, पश्चिम से पूरब जाने पर एक दिन की कमी हो जाती है। ये जो आप इंटरनेशनल डेट लाइन देख रहे हैं, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा जो आप देख रहे हैं, अगर इसमें हम लोग पूरब से पश्चिम दिशा की तरफ़ जाएँ तो एक दिन की वृद्धि हो जाती है और पश्चिम से यदि पूरब जाते हैं तो एक दिन का कमी हो जाता है। ठीक है, देखिए, यदि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा, है ना, यदि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के पूरब में यदि सोमवार है तो इसके पश्चिम में कौन सा दिन होगा? इसके पश्चिम में दिन होगा मंगलवार। तो अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा क्या है आप तो समझ चुके होंगे, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा क्या है। तो यही था अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा, है ना। चलिए आगे चलते हैं। अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं ग्रिड के बारे में, जो हम लोग देखें कि अक्षांश और देशांतर रेखाओं के काटने से जो जाल बनता है या जो आप कहें जो वृत्त बन, जो वर्ग बनता है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, ग्रिड कहते हैं। तो आइए ग्रिड के बारे में कुछ और इसकी विशेषता को देख ले। देखिए ग्रिड की संख्या, है ना, यहां पे देखिए ग्रिड की संख्या ज्ञात होने पर इसकी संख्याओं की सहायता से जो है सरलतापूर्वक, है ना, सरलतापूर्वक किसी स्थान की स्थिति का निर्धारण कर सकते हैं। यानी कि यहां पर लिखा हुआ है कि ग्रिड की संख्या ज्ञात होने पर इसकी संख्याओं की सहायता से, यानी ग्रिड की संख्याओं की सहायता से जो है हम लोग बहुत आसानी से सरलतापूर्वक किसी भी स्थान की स्थिति का निर्धारण कर सकते हैं। ठीक है, पृथ्वी की सतह पर प्रत्येक स्थान, चाहे वह जल में हो, स्थल पर हो, है ना, चाहे वह जो है पहाड़ पर हो, छोटा हो या फिर बड़ा हो, वह किसी न किसी ग्रिड पर होगा, या फिर आप कह सकते हैं किसी न किसी कटान बिंदु पर होगा। ठीक है, और इस ग्रिड की सहायता से ही जो है हम बता सकते हैं, इस ग्रिड की सहायता से हम बता सकते हैं कि कोई भी स्थान जो है वह, ठीक है, एक मिनट देखिए, हाँ देखिए, वह स्थान जो है कितने अक्षांश और देशांतर पर है। ठीक है, यहां से हम लोग अगर ग्रिड की ग्रिड की संख्या को देख ले तो ग्रिड के माध्यम से हम लोग बता सकते हैं कि कोई भी स्थान जो है वह कितने कितने डिग्री अक्षांश पर स्थित है और कितने डिग्री देशांतर पर स्थित है। ठीक है, जैसे अगर आपको हम दिखाएं उदाहरण के तौर पर तो देखिए, जैसे शाहजहांपुर 28 डिग्री, है ना, 28 डिग्री उत्तरी अक्षांश तथा एक मिनट एक मिनट देखिए, तथा 80 डिग्री पूर्वी देशांतर पर स्थित है। हम लोग क्या देखें, शाहजहांपुर एक जो क्षेत्र है यह 28 डिग्री उत्तरी अक्षांश पर और 80 डिग्री पूर्वी देशांतर पर स्थित है। ठीक है, तो हम लोग ग्रिड की सहायता से ही किसी भी स्थान का पता जो है उसका लोकेशन हम लोग जान सकते हैं, उसकी स्थिति हम लोग बता सकते हैं कि वह कितने डिग्री अक्षांश पर स्थित है और कितने डिग्री देशांतर पर स्थित है। तो यही सभी फायदा था जो अभी हम आपसे पहले बात किए थे ना कि हमें काल्पनिक रेखाओं को खींचने की आवश्यकता क्यों पड़ी, तो यही आवश्यकता है, ठीक है, कि हम लोग किसी भी देश को, किसी भी महाद्वीप को, किसी भी महासागर को, किसी भी छोटे से छोटे, बड़े से बड़े किसी भी क्षेत्र को हम लोग आसानी से जान सकते हैं कि वह क्षेत्र जो है कहां पर आ, मैप में जो है कहां पर वह स्थित है, है ना। चलिए, तो ग्रिड के बारे में आप लोग अध्ययन किए। अब थोड़ा सा हम लोग बात करने वाले हैं समय का निर्धारण, ठीक है। देखिए, समय का निर्धारण जो है दो तरह से होता है, आपको हम बता दें दो तरह से, वो कौन कौन सा है। तो एक होता है स्थानीय समय और एक होता है मानक समय। तो सबसे पहले हम लोग यहां पे बात करने वाले हैं स्थानीय समय के निर्धारण के बारे में, ठीक है। देखिए, स्थानीय समय है ना, स्थानीय समय के बारे में हम लोग सबसे पहले देखेंगे तो स्थानीय समय का निर्धारण सूर्योदय और सूर्यास्त के आधार पर किया जाता है। किसके आधार पर किया जाता है? सूर्योदय और सूर्यास्त के आधार पर। किस प्रकार, आइए समझते हैं। देखिए, इससे देश के पूर्वी भाग के स्थानों में समय अधिक होगा जबकि पश्चिमी भाग में समय कम होगा। चलिए, अच्छा ये बताइए सूर्योदय किस दिशा से होता है? सूर्योदय देखिए, ये आपका मैप हो गया, ठीक है। देखिए ये आपका मैप है ना, यहां पर जो है आपका पूर्व दिशा हो गया, है ना, ये आपका पूर्व दिशा यहां पर हो गया, ठीक है, ये पूर्व दिशा, और ये जो है आपका यहां पर हो गया पश्चिम दिशा। चलिए, ये आपका यहां से पश्चिम दिशा हो गया, देखिए पश्चिम दिशा। तो यदि हम आपसे पूछें कि बताइए सूर्योदय किस दिशा से होता है, तो आप कहेंगे कि सूर्योदय जो है पूर्व दिशा से होता है, और सूर्यास्त किस दिशा में होता है, तो पश्चिम दिशा में होता है ना। तो इसीलिए यदि हम सूर्योदय और सूर्यास्त के आधार पर अगर हम समय का निर्धारण करें तो जो हमारे देश के जो पूर्वी भाग हैं वहां पर जो है पूर्वी भाग में समय अधिक होगा और जबकि पश्चिमी भाग में समय कम होगा, ठीक है। जैसे उदाहरण के तौर पर आपको हम बताते हैं, देखिए जैसे कोलकाता में सूर्य पहले उदित होगा, है ना, वहां का समय अधिक होगा, जबकि दिल्ली में सूर्य जो है वह, एक मिनट एक मिनट, देखिए दिल्ली में सूर्य जो है वह बाद में दिखाई पड़ेगा, यानी कि वहां का समय जो है वह कलकत्ता की अपेक्षा क्या होगा, कम होगा। हम लोग देखें जहां पर सूर्योदय पहले होगा वहां का समय अधिक होगा, और जहां का सूर्योदय, जहां पर सूर्यो, सूर्योदय जो है मतलब देरी से होगा वहां पर समय जो है वह कम होगा, है ना। देखिए स्थानीय समय आगे देखते हैं, स्थानीय समय में तो स्थानीय समय में सूर्य जब शीर्ष पर होगा, यानी कि हमारे ऊपर होता है, एकदम शीर्ष पर होता है, तो उसे हम लोग मध्यान्ह कहते हैं, या फिर हम लोग उसको बोलते हैं दोपहर, है ना। क्या बोला जाता है? मध्यान्ह, है ना, मध्यान्ह उसको बोला जाता है। चलिए स्थानीय समय का निर्धारण धूप घड़ी की सहायता से भी किया जाता है। किसकी सहायता से? धूप घड़ी की सहायता से। तो यह भी आप याद रखिएगा कि स्थानीय समय का निर्धारण जो है वो धूप घड़ी की सहायता से भी किया जाता है। तो आप लोग देखें कि समय का निर्धारण जो है वह स्थानीय समय का निर्धारण किस प्रकार से होता है। आइए अब हम आपको आगे बताते हैं मानक समय के बारे में। देखिए मानक समय, देखिए मानक समय विश्व के मानक समय का निर्धारण जो है वह जीरो डिग्री देशांतर से किया जाता है। और जीरो डिग्री देशांतर के बारे में तो आप देखिए यह कहां से गुजरता है, लंदन के ग्रीनविच वेधशाला से गुजरता है, ठीक है। और पूरे विश्व का जो है समय का निर्धारण वहां से किया जाता है। लेकिन अगर भारत की बात करें, मुख्य रूप से जो है आपको बताएं हम जीरो डिग्री, और अगर एक देश की बात करें भारत की, तो भारत में मानक समय का निर्धारण जो है यह किया जाता है इलाहाबाद के पास एक स्थान है, एक जगह है, उसका नाम है नैनी, ठीक है। वह क्षेत्र है नैनी, और इस नैनी को केंद्रीय स्थान मान करके यहाँ का जो है मानक समय का निर्धारण किया जाता है। यह साढ़े बेरासी डिग्री पूर्वी देशांतर है, ठीक है। और भारत का जो मानक समय लिया गया है वो उसका अगर हम लोग बात कर ले तो जैसे पूरे विश्व की बात करें तो हम लोग देखें जीरो डिग्री है, है ना। और भारत की बात करें तो मानक समय कितना है, साढ़े बेरासी डिग्री है। और ये जो साढ़े बेरासी डिग्री कहां से गुजरती है, आप यहां पर देखिए इलाहाबाद के पास एक क्षेत्र है नैनी, यहां से गुजरती है। चलिए भारत का मानक समय जो है, भारत का देखिए, भारत का मानक समय जीरो डिग्री देशांतर से साढ़े पांच घंटा आगे है। भारत का जो मानक समय है वह जीरो डिग्री देशांतर से क्या है, जीरो डिग्री देशांतर की अपेक्षा साढ़े पांच घंटा आगे है। किस प्रकार आगे है आइए उसको समझ लेते हैं। देखिए यहां पर आप देख रहे हैं कि एक डिग्री, एक डिग्री बराबर कितना मिनट, चार मिनट। हम लोग देखें दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी अगर मिनट में बात करें तो कितना होगा, चार मिनट। तो एक डिग्री बराबर चार मिनट हो गया, तो साढ़े बेरासी डिग्री बराबर कितना होगा बताइए। तो साढ़े बेरासी डिग्री बराबर आप बोलेंगे कि साढ़े बेरासी गुना चार अगर हम करते हैं तो आएगा तीन सौ तीस मिनट, है ना। और यदि इस 330 मिनट को हम घंटा और मिनट में चेंज करें तो ये आएगा पांच घंटा तीस मिनट, है ना। और भारत जो है वो कहां पर स्थित है, पूर्वी, उत्तर और पूर्वी गोलार्ध, है ना। यानी कि अगर हम गोलार्ध में बात करें उत्तर और दक्षिणी गोलार्ध में तो उत्तरी गोलार्ध में स्थित है, और पूरब और पश्चिम में बात करें तो पूर्वी गोलार्ध में। अगर भारत की स्थिति आपसे पूछी जाए कि बताइए भारत जो है वो किस गोलार्ध में स्थित है, तो आप ऐसा नहीं कह सकते हैं कि उत्तरी गोलार्ध या फिर पूर्वी गोलार्ध। आप ऐसा कहेंगे कि हमारा भारत जो है वह उत्तर पूर्वी गोलार्ध में स्थित है।
तो आप लोग यहाँ से देखिए मानक समय का निर्धारण किस प्रकार से होता है। तो और ये जो है साढ़े बेरासी डिग्री पूर्वी देशांतर जो है यह इलाहाबाद के नैनी से गुजरता है, ये भारत का मानक समय है, ठीक है। इसके बारे में आप लोग देखें। और जो है अगर हम यहां से जो है आप देखें कि किस प्रकार से भारत का मानक समय गुजरता है, है ना, तो यहां से जो है आपके मन में एक प्रश्न उठ रहा होगा कि आखिर भारत का जो ये जो हम लोग विश्व का जो हम लोग समय निर्धारण करते हैं जीरो डिग्री देशांतर से, तो फिर भारत का अपना मानक समय क्यों माना गया, है ना। इस प्रकार का प्रश्न आपके मन में उठ रहा होगा। तो देखिए जो जीरो डिग्री देशांतर रेखा है इसके वजह से भारत के पूर्वी भाग और पश्चिमी भाग, है ना, दोनों भाग में जो है दो घंटा का अंतर होता था। तो बताइए, सोचिए आप, एक ही देश में एक ही समय में दो राज्य में दो समय हो तब तो फिर समस्या हो जाएगी ना, बहुत तरह का समस्या हो जाएगा। इसीलिए जो है भारत का एक अपना मानक समय माना गया और वही माना गया साढ़े बेरासी डिग्री पूर्वी देशांतर, और ये कहां से गुजरता है तो इलाहाबाद के पास नैनी से। तो इस वीडियो में हम लोग जो देखे ग्लोब, है ना, और काल्पनिक रेखा के बारे में। ग्लोब जो है पृथ्वी का एक छोटा सा प्रतिरूप है, बहुत अच्छी तरह से हम लोग अध्ययन किए ग्लोब के बारे में देखे। फिर हम लोग कुछ काल्पनिक रेखाओं को देखें, समय का निर्धारण किस प्रकार से किया जाता है, ग्रिड क्या होता है, अक्ष किसे कहते हैं, है ना, इन सभी चीजों के बारे में हम लोग अध्ययन किए। तो इस वीडियो में बस इतना ही, फिर आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में और उसमें हम लोग अध्ययन करेंगे मानचित्र के बारे में, है ना। तो इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।